नमस्कार दोस्तों सौगत है आपका फार्मा रोक्स की यूटूब एजूकेस्टेन चैनल में आज की यूटू लेक्चार में हम डीटेल में स्टेडी करेंगे कि हाथ पर कांपना कौन सी बीमारी के लक्सन है तो यहापी जो आप देख रहे हैं कि जो पेसंट है उसके हाथ मे काफी ज्यादा कमपन देखने को मिल रही है उसी तरह से यहाप आप देखोगे तो पेसंट को काफी ज्यादा हाथ उसके कांप रहे हैं जिसके करन क्या होगा कि उसको समझेगे कोई चीज पकट नहीं है या फिर कुछ लिखना है तो काफी जदा उसको प्राबल्लेम उसी तरह से यहाँ पर आप देखो तो fingers में काफी ज़्यादा कमपन देखने को मिल रही है फिर यह डायग्राम में देखोगे तो उसके pair में जब ग्लास पकड़ना है तो वो पकड़ने में काफी दिक्कत आती है फिर पैरों में कई बार जो इस तरह से company या फिर पैर जो वो company लगते हैं तो यह problem होता क्यों है या फिर यह कौन से बीमारी के लक्सन होगेरा है तो उसके बारे में detail में सिखेंगे आज के lecture में और cover करेंगे अलग-अलग points को जैसे के सबसे पहले समझेंगे कि यह बीमारी क्या है फिर समझेंगे उसके symptoms होगेरा क्य क्या है, diagnosis कैसे हो सकता है, treatment के क्या अलग-अलग option है और कौन सी दवा या होती है यह problem को ठीक करने के लिए हैं तो ऐसी समझेंगे आपको detail में सिखना है बहुत सरी दवायों के बारे में बीमारीों के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं Pharma Rocks के अब उपर तो यह course को join करने के या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं, link description box में मिल जाएगी तो बाद है topic पे और समझते हैं कि यह problem क्या है कि जिसके अंदर patient को क्या होता है कि उसके हाथ और पेर जो वो company लगते हैं तो यह जो हमारे nervous system से जोड़ी बीमारी है और उसको medical terms के अंदर हम tremor कहते हैं तो उसके अंदर होता क्या है कि involuntary जो है वो यह process होते है तो मनले कि आपका यह जो process के ओपर कोई भी काबू नहीं होता यह खुझ से ही यह ऐसा होता है कि आपका जो हाथ कापने लगते है या फिर पैर कापने लगते है या फिर fingers में कमपन देखने को मिलती है और यह specially हम बीमारी देखे तो nervous system के related भीमारी है या फिर neurological disorders जो उसको कहा जाता है कि जो हमारी neurons होती है वो समझो कि damage होने लगती है या फिर healthy neurons होते हैं उनमें किसी भी दरा से खराबी आदी है तो यह जो problem जो हो सकता है कि जिसको हम tremor कहते है medical terms के अंदर या फिर essential tremors भी कहा जाते है तो उसके अंदर specially होता तो इसके अंदर होने का यह जो main यहाँ पर एक reason देखो तो यह जो हमारी motor neurons होती है वो किसी तरह से समझो कि damage होती है वो अच्छे से अपना काम नहीं कर बाती तो उसके करण यह जो है symptom जो देखने को मिलता है तो यह जो लक्षण है वो specially tremor कहा जाता है medical terms के अंदर और उसक symptoms हम देखे तो सबसे पहले यह जो आप डायग्राम में देख रहे है उस तरह से patient को जो वो sickiness देखने को मिलते है उसके हाथों के अंदर मनलब कि हाथ में कमपन देखने को मिलते है हाथ उसके खापने लगते है second symptoms हम देखे तो कोई चीज समझे कि आपको हाथ में पकड़नी है आपको लिखना है या फिर कोई खाना बना देवक कोई बरतन वगरा का आपको पकड़ना है या फिर कोई भी activity करनी है तो वो आप अच्छे से नहीं कर पाते है बिकॉज आप किसी भी चीज को अच्छे से पकड़नी पाते हाथ में तीसरा हम देखे तो आपके जो fingers होते ह उसमें भी shaking देखने को मिलती है वहाँ पर भी company देखने को मिलती है फिर जो हमारे pair है वो भी कापने लगते है कि या पर आप देखे कि कोई एक pair या फिर दोनों pair में ये problem हो सकती है फिर या पर आप देखो कि patient को जो glass पकड़ने के कोसिस कर रहा है पर वो अच्छे से पकड नहीं पाते हैं और कई बार हाथ में से glass वगिर जाते हैं फिर voice में भी यहीं देखने को मिलती है कि उनका जो voice है उस तरह से हो जाता है कि proper वो बोल नहीं पाते speech जो वो काफी slur हो जाती है फिर जब कुछ लिखना है या फिर उसको draw करना है तो उसमें काफी ज़्यादा difficulty आ दिया है तो यहाँ पर जो आप देख रहे है कि यह वाला समझो कि normal है कि आप बना रहे है एक spiral पर यह वाली side का spiral आप देखोगे तो वो अच्छे से नहीं बनाए फिर जो utensils के में आने आगे भी बात की कि जब भी आपको कुछ खाना बनाना है या फिर कोई ऐसी प्रोसेस करना है उसमझे कि आपको glass पकड़ना है बरतन स्वगेरा को handle करना है spoon वगरा को आपको पकड़ना है तो वह आप अच्छे से नहीं पकड़ पाते और यह symptom देखने को मिलता है यह essential tremor के अंदर फिर अब उसके reasons हम अच्छे से समझ लेते हैं सबसे पहला यह reason होता है genetic होता है मनलब कि family history के अंदर किसी को यह problem था तो आपको भी यह problem जो आगे जाके हो सकती है second reason हम देखे तो neurological disorders मनलब कि आपकी neurons या फिर आपके brain के अंदर कुछ problem हो रही है और उसके करन आपके neurons अच्छे से काम नहीं कर या फिर उनको command अच्छे से नहीं मिल रहे है तो भी यह problem जो हो सकते हैं especially neurological impairment या फिर neurological disorders कहते हैं तीसरा reason हम देखे तो जो MS का जो problem होता है जो इसको medical terms के अंदर हम multiple sclerosis कहते हैं तो उसके अंदर होता क्या है कि जो हमारी healthy neurons होती है उसमें आप देखो तो node of rainwire होता है swan cells होते है और nerve fiber होता है और myelin का बना एक proper एक protective layer होता है उसके उपर पर यह जो myelin जब damage होता है तो एक medical condition produce होती है जिसको multiple sclerosis की condition कहते हैं तो इसके करण भी हाथ और पेर जिव आपको कमपन देखने को मिल सकती है वो काम सकते हैं हाथ और पेर फिर Parkinson's disease में एक symptom बनता है कि यहाँ पे आप देखो कि ट्रैमर एक यहाँ पे symptom डिसकस क्या हुआ है Parkinson's disease के अंदर इसके अंदर भी neurons जो वो damage होनी लगती है पांचवा हम reasons देखे तो stroke या फिर कोई traumatic brain के अंदर को injury हो है तो यहाँ पे आप देखो कि brain के अंदर blood vessel का जो वो rupture हो है मतलब कि blood vessel जो हमारे brain क के अंदर ही तूट जाती है तो उसके करण भी यह problem हो सकता है और दूसरा blood vessel जो वो block हो जाती है आपके brain के अंदर तो उसके करण भी यह neurological symptoms देखने को मिलते है और वो एक यह problem create करते है ट्रैमर का प्रिछटा reason हम देखे तो mercury poisoning में भी यह symptom देखने को मिलता है कि किसी के अंद यह mercury का poisoning हुआ है तो भी उसके हाथ पेर जो हो कापने लगते हैं साथवा हम देखे तो आपके जो thyroid gland है वो काफी जदा over active है कि जिसको medical terms के अंदर hyperthyroidism कहते हैं तो उसमें भी यह problem हो सकती है आठवा reason हम देखे तो आपके liver या फिर kidney फैल है कि किसी के liver में प्रॉब्लम है य anxiety या फिर जब किसी को panic attack आता है तो भी एक symptom develop होता है तो यह कोई reason है दस वा reason हम देखे तो जैसे जैसे age बढ़ती जाती है जैसे neurons भी weak होने लगती है तो उसके अंदर भी जैसे बढ़ती उमर के साथ भी यह symptom जी वो लोगों के अंदर देखने को मिलते हैं फिर कुछ दवा यूँकर side effects के करण यह problem हो सकता है जैसे कि अस्थमा के जो medications आते हैं उनकी एक side effect होती है tremor, amphetamines है, caffeine वगेरा है, corticosteroid है या फिर जो psychiatric drugs लोग use करते हैं उनके side effect के तोर पे भी यह problem हो सकती है फिर 12 वर reason हम देखे तो वो है vitamin D की deficiency कि समलों कि आपके सरीर के अंदर vitamin D की कमी है तो भी यह symptom जो है वो डेखने को मिल सकता है और last एक reason हम देखे तो वो है कि आपके brain के अंदर calcium का जमा होना कि यहाप आप देख रहें कि कुछ ऐसे disorders होते हमारे सरीर के अंदर कि जिसके करण क्या होता है कि जो calcium जो है वो brain के अंदर enter होता है कि जो हमारे हड़ी हो के अंदर या फिर जो हमारे teeth होते है उसमें जमा होना चाहिए पर वो हमारे brain के अंदर जमा होने लगता है और उसके करण भी ये problem जो हो आपको हो सकते है तो बहुत सारे ऐसे reason है कि जिसके करण ये एक symptom या फिर एक लक्सन जो हो देखने को मिलता है अब बात करते है उसके diagnosis की तो कैस पता चलेगा कि reasons वगरा किया तो उसके लिए अलग-अलग test perform किये जाते है और कुछ procedures वगरा है medical जैसे कि सबसे पहले medical history जो हो चेक की जाती है patient के कि अच्छे से उसके साथ patient counseling किया जाता है 10-15 मिनिट प्रॉपर उसको question रिस की जाती है उसके बाद आपको पता चलता है प्रॉपर आप चेक करते हैं तो भी उसके बाद चीस से उसको physically चेक करके भी पता चलता है neurological examination किया जाता है कि जिसके अंदर torch वगरा को यूज करके या फिर इस तरह से जो reflex hammer वगरा आती है उसको यूज करके भी एक physical examination हो सकता है especially neurons के related फिर blood और urine test भी किया जाता है कि जिससे आप reason पता लगा सकते है कि problem किस reason से हो रही है फिर ये test खास किया जाता है इसके अंदर कि जो spiral drawing का जो test के या फिर एक task दिया जाता है patient को कि उनको इस तरह से proper एक healthy जो वो drawing करनी होती है पर वो अच्छे से नहीं कर बाते है जिस तरह से ये इस तरह वो drawing कर दे है कि जिससे हम पता चलता है कि ये essential tremor जो उनके अंदर develop हो रहा है तब बात करते हैं उसके treatment कि कौन से अलग-अलग treatment के options available है ये problem को solve करने के लिए तो सबसे पहले हम जानेंगे कि उसके लिए patient को physical therapy दी जाते है या फिर speech language therapy कि जिसको स्वाट में ST कहते हैं या फिर occupational therapy कि जिसको स्वाट में OT कहे तो ये तीन अलग-अलग treatment है PTSD and OT जो patient को दी जाती है कि जिससे ये problem जो दीरे-दीरे solve होने लगता है तो ये खास एक जरूरी option बनता है अगर आपको ये tremor का problem है second अब देखे तो deep brain stimulation करके एक surgery का option रहता है तो ये भी जो एक option रहता है इसके अंदर treatment का फिर तीसरा हम द लेके सबसे पहले तो beta blockers जो दवाईया होती है उसके अंदर propranolol का option रहता है तो propranolol के dose के बारे में आपको बता दूँ कि उसका जो dose रहता है वो खास कर 40 से लेकर 80 mg जितना होता है दिन में 2 बार या फिर दिन में 4 बार भी patient उसको ले सकते पर दिन में maximum dose जो वो 160 mg से ज्यादा जो वो नहीं बढ़ना चाहिए second medicine हम देखे तो वो है primidon के जो tablet साते हैं कि जिसका dose जो 100 से लेकर 200 mg जितना रहता है दिन में 2 बार जो उसको use किया जाता है तिसरो option रहता है alprazolam का कि जो benzodiazepine glass की drug है जिसका dose रहता है 0.25 से लेकर 1 mg जितना patient लेते है दिन में 3 ब जाती है आगे चौथा option बनता है वो है klonazepam के tablets का तो klonazepam का यहाप आप डेख सकते कि marketed formulation के अंदर 0.25 mg के tablet से और उसका भी dose रहता है same alprazolam की तरह ही 0.5 से लेकर 5 mg वो भी दिन में 3 बार जितना उसका dose रहता है पांच वो option बनता है हमारे पास वो है metazepine का कि जिसका dose ह 15 से लेकर 45 mg जितना रहता है per day तो मानलो यह 15 mg के tablet से वो पेशन दिन में 2 बार यह इन 3 बार ले सकता है चाथा option हम देखे तो topira mat कर रहता है तो यह आप अब उसका marketed formulation देख सकते हैं topa mat करके कि जो 25 mg के tablet है तो इसका dose रहता है 25 mg OD वोलागे सिर्फ एक ही बार जो यह tablet आपको दिन में लेनी होती है साथ वो option बनता है gaba pentene का कि यह आप गाबा पिन करके उसका marketed formulation आप देख सकते हैं तो उसका dose रहता है 100 से 300 mg और दिन में एक ही बार या फिर दिन में 3 बार यह 100 mg के tablet जो पेशन ले सकता है और अगर आप 200 mg या फिर 300 mg में ले रहे तो वो सिर्फ पर सिर एक बार जो वो लेनी चाहिए है आठ वो option हम यहाँ पर देखे तो लेवे रा की जो tablets आते हैं यहाँ पर देख सकते हैं 250 mg के strength में और उसके अंदर salt content के हम बात करें तो लेवे टिरा से time करके जो medication है तो जुसका जो dose है वो है 250 से लेकर 750 mg जितना दिन में 2 बार रहता है तो यह 250 mg के जो tablet है वो patient दिन में 2 बार ले सकता है या फिर 3 बार भी आप उसको ले सकते हैं नौवा option हम देखे तो आप supplements के बाद है कि vitamin D की deficiency भी यह इसको responsible है यह problem होने के लिए तो vitamin D के supplement जैसे कि उसके sachets वगरा आते है granules और उसके capsules वगरा भी आते हैं तो अगर आप sachet यू capsule आपको week में use करने होती है इसलिए आप देखो कि जो capsule भी जो है वह 4 ही दी गई है तो एक मैने का यह समझे के कोर से आपका तो हर week यह एक capsule जो है वो use करते हैं दस वह option हम देखे तो neurons के लिए जो supplements होते हैं कि neurons के healthiness के लिए जो दवाया लेनी ज़रूरी पड़ती है तो उस higher dose लेने से कुछ complications वगरा हो सकती है फिर उसके option में दूसरा बनता है वो है नियूरोबियन फॉर्ट के जो tablet साते हैं तो वो भी एक ही tablet आपको लेनी होती है फिर बाराव option है आप हम देखे तो homeopathic medicine का एक option है तो वो भी यह काफी अच्छी रहती है tremors वगरा के लिए तो उस पांच इतने drops आपको लेने होते हैं दो से तीन बार और वो भी पानी के अंदर उसको dilute करके आपको यह drops जो लेने होते हैं उसी के अलावा इसमें alternative एक दूसरा भी option है वो है agericus के drops रहते हैं तो उसका भी dose जो सेम रहता है कि तीन से लेकर पांच इतने drops patient use करते हैं दिन मे दो या तीन बार और वो आपको same जी लरली पानी के अंदर mix करके उसको लेने होते हैं इसे में एक और option है वो है plumbum का option रहता है तो यह भी similar तरीके से आपको drops जो वो use करने होते हैं तो यह सभी अलग-अलग medications के option रहते हैं कि जब किसी का इस तरह से problem है कि उसके हाथ का आप आपने लगते हैं इस तरह से हम proper उसका उप्चार कर सकते हैं तो ऐसे समझें कि आपको detail में सिखना है बहुत सारी बीमारियों के बारे में दववयों के बरमिता आप medicine course को जोइन कर सकते हैं तो यह course को जोइन करने के लिए आप हमें WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगी so good luck and all the best